आप सभी का टीचर्स और टेट अडड़ा के यूटूब प्लेटफोर्म पे जहां आपकी आगमी परिक्षा की करवाई जारी है तो स्टार्ट करते है आज का कुश्चिन एचिक है तो पॉली कॉट जाते है तो पॉली कोट किसका है इसमें एक होगा क्या पॉली एस्टर दूसरा होगा आपका कौन सा देट इस कॉटन पॉली वॉल किसका होगा एक होगा इसमें पॉली एस्टर अगेन दूसरा होगा इसमें वूल टैरी कोट किसका है एक होगा इसमें टैरी लीन और दूसरा होगा इसमें क्या cotton ठीक है तो जब आपके fibers को मिला के mix करके आपका नया fiber तियार किया जाए ऐसे fibers को हम क्या बोलते है that is आपका blended fibers या फिर आपके ठीक है मिशरित ratio answer to this question will be ठीक है D will be the right answer ठीक है polycott पूछा है तो polyester end का pass चली next question is ठीक है thermosetting या ताप द्रड प्लास्टिक कौन से होते है ऐसे प्लास्टिक जो गर्मी देने पर हीट देने पर shape change करे ठीक है मतला अपना आकार बदले और ठंड़ होने पर ठीक है original अपना shape को gain कर ले वापस से पहले जैसे हो जाए ऐसे प्लास्टिक को हम ताप द्रड या फिर thermosetting plastic बोलते है ठीक है तो ऐसे प्लास्टिक को हम क्या बोलते है ताप द्रड या फिर thermosetting plastic melamine, polythene, PVC, nylon pdf का मिलेगी बिटा ये बाई ववानी सर दिख रहा है इसके आगे EVS लगा के सर्च कर लेना चलिए तो basically आपके thermosetting plastic में बड़े अच्छे अच्छे example जो है ताप द्रड में आपके जो अच्छ? अच्छे example है एक है आपका bakelite एक है आपका melamine और एक आपका basically nonstick cookware बनाया जाता है तो nonstick cookware भी एक तरीके का आपका क्या है that is thermosetting plastic है तो coating काई की चड़ाई जाती है, non plastic minority cookware में coating काई की चड़ाई जाती है, answer इसका क्या है, medium- winding है, बढ़ non strict cookware पे coating काई की चड़ाती है, अपन गहते है ये, ये coated है, क्या coated है, आजकल caro की उपर भी उसकी coating चड़ाई जाती है, सम्मेज का ख्लास कब होता है बिटे थीन बज़े होता है काही की कोटिंग चडाते very good काई की कोटिंग होती है ते तैफलोन की गूhero इने पर यह को carbon using ठीक है तो इसमें आता है आपका polyester ठीक है आपका क्या बोलते है polyester गेरो sorry polyethylene ठीक है जिसको आप polyethylene बोलते हो ठीक है देन आपका basically क्या बोलते PVC polyvinyl chloride ठीक है टेरफ थेलेट यह सारे के सारे आपके ठीक है थर्मो सेटिंग ब्लास्ट के एक्जामपल है निक्स इंग है खाने पकाने के बरतनों के हैंडल आपने एक्सरकार कूकर में एक ब्लैक कलर का हैंडल लगा होगा देखा होगा वो किस से तैयार किया जाता है पॉली थीन से पी वी सी से या बेकलाइट से ऐस सीडीपी का कल्श कब होता है पेटए सीडीपी का शाम को होता है पी वी सी एक्सलेंक सर पॉलि विनाइल खॉरिट जब विनाइल क्रॉans के मोनोमर्स विला के एक योणिट बनादी एक नई पॉलीक तैयार के और उसको पॉ कि चलिए वेरी गूड एंसर तो दिस कोश्चिन विल भी बेक लाइट से क्यों बनाए जा रहे है भाई कूकर है गर्मी एब्सॉब करेगा तो अगर आपने इन में से पीवी सी पॉलिथीन में से कोई भी चीज यूज करी वो डिफॉर्म हो जाएगा उसके शेप डिफॉर्म इसा नहीं यह कि दिफॉर्म, नहीं हो सकता आपने इलेक्टरिक सॉकेट को जलते हूँ देखा होगा देखा न पूरा पेट बहुत हाई हीट चाहिए है इन लोगों को गलाने के लिए इन लोगों को लोर हीट पे पर आपका क्या क्या किया जा सकता यह इतनी यह इद सब्सक्राइब दार नहीं जाए तो ऐसी कोई चीज नहीं है जो डिखर ना पथर छोड़के're डिफॉर्मन पदे रहते eleven निमने लिखित में ऐसे किस समू में सभी सिंथेटिक पदार शामिल है नाइलॉन टेरीलीन उन कपास पॉलिकॉट रेयॉन पीवी सी पॉलिथीन बेकलाइट एक्रेलिक रेशम उन साइन्स क्लास रोज कल चलता है गुरू जी संडे को छोड़ दिया जाए तो संडे जनरली ओफ होता है बट कभी को बार संडे को भी ले लिया जाता है प्र fasten रहे बताईए कि इनमें से आपका संठट्रेट फाइबर का सट कौन सा योग माराञं से यी आपको ओन-लाइन में पूचा गया कोश्चन है ठीक है जब ओन-लाइन आपका ओगता थ Brad zas सीहिटेट देखित नाइलों सिंथर्ट एक कैया टैरीलीन सिंथर्टिक है ऊना आपका नैच्रल लोता है हें न नेच्रलतपों ऑलीलियॉ ॉन नैच्रले नेच्रल्ल लेपॉयॉ kin how क्या हो जाएगा सही जवाब हो जाएगा कितने कोश्चन हो गए है विटा चार कोश्चन हुए अभी निक सिंग इस वह सामगरी जो आमतोर पर रसोई घर के कंटेनर बनाने के लिए उपयोग की जाती है हमारे घर में ठीक है जो आपने देखा होगा दालों के आजकल प्लास्टिक के डब्बे आते है या फिर आपका जो क्या बोलते है टिफिन वगेरे लंच बॉक्स आता है वो एक मटेरियल का बना हुआ है पीवी सी का एक्रेलिक का टेफलोन का या फिर पीटी का मेरी क्लास का टाइम बेटे शाम को पाँच बजे चलिए तो हमारे घर में बेसिकली क्या यूज किया जाता है ठीक है पीटी यूज किया जाता है या पॉले इथाईल टेरप्थलेट पॉली इथाईल पॉली इथाईल टेरप्थलेट तो पीटी के आपके क्या होते बरतन मुखोते डी विल वीदा राइट एंसर नहीं बेटा टेफलोन वहां यूज करोगे जहां आप नॉन स्टिक कुक वेर की बात करोगे जब भी नॉन स्टिक आ जाए तो आँख बंद करके टेफलोन लगा देना ठीक है अंजू सकसे ना जी ठीक है तो जब भी नॉन स्टिक लिखाओ मतलब ऐसा चिकनाई रहित बरतन जो लिखाओ वहां पर आप बेसिकली आँख बंद करके क्या बना सकते हो ठीक है टेफलोन बट बात चल रही है किसकी जो कंटेनर वगेरा आते जिन में दाले रख रही हो ठीक है आपका बोलते हो क्या बोलते है चीनी रख रहे हो ठीक है आपका चावल रख रहे हो वो आपका क्या होता है पीटी सर इसमें पैड़ा के कोश्चन भी इंक्लूड करिए जल्दी आपका मैट्स में ठियोरी से आते है 20, पेड़ागोजी से आते है 10, तब जाके 60 नंबर का बनता है, काली कड़ाई, अब काली तो जलने से भी हो सकती है, धातु आम तोर पर तनू अमलों के साथ प्रक्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्पन करती है, निमने लिखित में से कौन सी धातु तनू हाइड्रोक्लोरिक अमलों के साथ प्रतिक्रिया नहीं करती है, मैंगनेशियम, अलुमूनियम, आयरेन, कोपर इस टाइम पे ही चलती है साइंस, हाँ जी इस टाइम पे ही चलती है साइंस तो मैटल जनरली रियक्ट विट डाइलूट असट तो प्रोडूस हाइड्रोजन गैस, विच वन अफ द फॉलिंग मैटल डाइलूट रियक्ट विट डाइलूट हाइड्रोक्लोरिक असट चलिए, देखे, सबसे पहली चीज, एक चीज याद रखिएगा, ठीक है, मैटल जनरली आपका रियक्ट करती है किस से असट के साथ, और आपका बन जाता है क्या, कोई भी सॉल्ट बना देती है यह, और साथी साथ में आपका हाइड्रोजन गैस भी बना देती है, ठीक है, एक बहुत अच्छा एक्जामपल अगर ले ले, मैगनेशियम की रियक्टिन करवा दीजे, किस से असट के साथ, ठीक है, तो यह आपका MgCl2 और हाइड्रोजन आपका निकल जाएगा, बट एक ऐसी ऐलेमेंट है, जो कि आपकी basically react नहीं करती, answer is, copper, reason is due to its low reactivity, अपनी कम अभी करिये था की वज़े से, जनरली यह dilute SCL के साथ, react नहीं कर पाती है, ठीक है, answer to this question will be, D will be the right answer, अच्छा यह पताओ, यह तो पता लग गया तुम्हें, metals, sorry, non-metals, अगर acid के साथ react करवाई जाएं, तो क्या बनेंगी, non-metals react with acid to form, non-metals react with acid to form, hydrozone से नीचे है, copper, इसलिए, यह react नहीं करेगी, हां जी, चलिए, तो याद रखिएगा, non-metals आपका, reaction नहीं करती है, किसके साथ, acids के साथ, next thing is, निमने लिखित मैंसे, कौन थंडे पानी के साथ, तीवरिता से प्रतिक्रिया करता है, देखे, सबसे पहले आपको reactivity series, याद होनी चाहिए, क्योंकि इसके basis पे, कई हो सारे question, chemistry के हो पाएंगे, अगर आपको यहीं याद नहीं होती, ठीक है, झाल, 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 तो sodium, potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, lead, hydrogen, copper, mercury, silver, gold और platinum, यह आपकी सीरीज है, जिसमें सबसे ज्यादा रियक्टिब, most reactive कौन सा है? ठीक है, sodium के रहूँ, potassium है, और least reactive कौन सा है? platinum है, ठीक है, तो सबसे ज़्यादा reactive आपको कौन सा है, that is, most reactive is potassium, ठीक है, आपको cold हो जाएगार, टोपी लगा किया आगरे, ठीक है, तो most reactive is potassium, least reactive is platinum, अब देखो, यह याद कर लो, यह याद कर लो, क्योंकि इसी के basis पर आप reactivity series के question कर पाओगे, ठीक है, तो कैसे याद करोगे, केदार नाथ का माली आलू जीरा फीके पकाता है, ठीक है, कुकर मेरा आग और पतीला, ठीक है, हच जी क्या होता है, mercury, तो इसको आप क्या बोलोगे, कुकर मेरा आग और पतीला, ठीक है, तो केदार नाथ का माली आलू जीरा फीके पकाता है, कुकर मेरा आग और पतीला, ठीक है, अब देखो, which of the following reacts with cold water vigorously, sodium और potassium, cold water से vigorously react करती है, याद कर लेना, ठीक है, cold water के साथ, sodium और potassium vigorously react करती है, calcium आपका cold water के साथ, react करती है, बट non vigorously, जादा मतलब खतरनाग वाली reaction नहीं है, ठीक है, magnesium आपका hot water के साथ, reaction शो करता है, ठीक है, इसको गरम पानी चाहिए, ठीक है, aluminium, zinc और iron, ठीक है, aluminium, zinc और iron, ये आपका basically, steam के साथ react करते है, इनको hot water भी नहीं चाहिए, इनको क्या चाहिए, steam चाहिए, तो answer क्या हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, that is, we will be the right answer, is that clear, is that clear, इसके बाद वाले, जनरली आपके water के साथ, reaction नहीं शो करते हैं, किसके बाद वाले, ठीक है, iron के बाद वाले, तो याद रखना, ठीक है, cold, cold के साथ, vigorous reaction आ रही है, तो option में, या तो आपका क्या होना चाहिए, ठीक है, potassium होना चाहिए, या फिर option में, sodium होना चाहिए, ठीक है, cold के साथ, non vigorous, मतलब बहुत जादा, अब क्या बोलते हैं, खतरनाक reaction नहीं है, वो calcium के लिए होगी, को आपका hot water के साथ बोल रहा है, तो वो magnesium से react करेंगे, और अगर आप steam के साथ बोल रहा है, तो aluminium, zinc और iron के साथ, react करवाया जाएगा, चलिए, next question है, वह दातू जो तनू hydrochloric अमले के साथ साथ, sodium hydroxide के गोल के साथ, प्रतिकिया करके, hydrogen gas उत्पन करती है, कहने का मतलब है, ऐसी धातू जो एमफोटेरिक नीचर की है, उभै धर्मी है, ठीक है, कि acid के साथ react करती है, तब आपका क्या कर रही है, ठीक है, तब भी hydrogen gas निकाल रही हो, जनरल साइन्स, इक्स टू टैन्स की, थियोरी ग्लास पेड में, क्या टाइमिंग, अभी बेटा, एक दो दिन में स्टार्ट होगी, उसके लिए मैं, टाइम स्लोट डूड रहा हूं, जैसे टाइम स्लोट मिल जाएगा, एक दो दिन में स्टार्ट हो जाएगी, चलिए, तो answer to this question, विल भी ठीक है, ऐसी धातु है, आपकी कौन सी, that is, aluminium, C will be the right answer, ठीक है, तो aluminium आपकी, amphoteric nature की है, दोनों के साथ, रियक्ट करके, hydrogen gas निकालेगी, next thing is, सामानने ते, धातविक ऑकसाइट, शारिय होते हैं, और अधातविक ऑकसाइट, अमलिय पर करती हैं, ठीक है, कहरा है आपका, ठीक है, अगर आपका, calcium oxide है, calcium क्या है, धातु है, और oxide है, तो यह आपका, कैसा nature का होगा, basic nature का होगा, शारिय होगा, ठीक है और अगर आपका CO2 है ठीक है यह कार्बन है यह oxygen है तो यह आपका कैसा नीचर का होगा acidic nature का होगा अमलिय नीचर का होगा पानी में निमले लिखित में से किस oxide का गोल नीले लिटमस का रंग लाल में बदल देगा ठीक है sulfur dioxide का iron oxide का magnesium oxide का copper oxide का तो पानी के अंदर जनरली metallic oxide are basic and non-metallic oxides are acidic in nature solution of which of the following oxides in water will change the color of the blue litmus to red answer to this question will be बहुत easy question है ठीक है यह विल भी दाराइट एंसर sulfur dioxide ठीक है आयरन मेटल है copper metal है ठीक है magnesium metal है metals कैसे होते है basic oxide होते है ठीक है sulfur आपका non-metal है sulfur कैसा होगा acidic oxide होगा अमली होगा ठीक है यह तो पता है कि नहीं कि sulfur non-metal है यह पता है कि नहीं कैसा होगा पता करते हो metal non-metal ठीक है तो sulfur आपका कैसा है non-metallic oxides है ठीक है मतलब acidic oxide है तो acidic oxide ही blue litmus को red litmus में change कर पाएगा ठीक है जल और petroleum ठीक है वन निजीव और खनीच एक मिनिट question में कुछ doubt लग रही है निमने लिखित में से कौन सा संपूर्ण संपूर्ण है नहीं निमने लिखित में से कौन सा शैकारी प्राकरतिक संसादनों का युग में ठीक है कोईला और मिट्टी ठीक है और हवा और सूरज ठीक है जल और petroleum ठीक है वन निजीव और खनीच तो कौन सा इसमें से ऐसा प्राकरतिक संसादन का युग में जो शैकारी है मतलब जो खतम हो जाएगा exhaustible exhaust हो रहा है मतलब खतम हो रहा है inexhaust मतलब खतम नहीं हो पाएगा तो देखो कोईला खतम हो सकता है कोईला खतम हो सकता है यूस करना चालू कर दो तो तो हवा क्या करती है काट्ति चाटि चाट्ति काटि काटि मिपथर को तोच्टी रहती है और मिठ्टी बनाती रहती है अफ्रॉसेस को पीडो जनेशिस कहते है क्लियर हावा खटम नहीं हो सकती बले आपका कुछ भी हो हवा नहीं खटम हो पाएगी शूरज की रॉष्णी खटम होने बिलियंस ओफ एर्स है थिक है जल खट च्वंटीवन परसेंट वाटर है च्वंटीनाइन परसेंट है वन ये खतम हो सकते वई जानवर चटका दो मिनरल्स खतम कर दो कि डी विल वीदा एसमेस नहीं आती आपके सरक्लास का याद कल लो टाइमिंग पांच वजे एसमेस आए ना आए तुम आ जाना नैप्थलीन वोल्स को तारकोल से प्राप्त किया जाता है इसका उप्योग किया जाता है मच्चर विकडशक में मदुमक्खी विकडशक में तो जो नैप्थलीन बॉल्स आप सब लोगों के घर में कपड़ों में बेसिकली क्या डाली जाती है ठाक है ताकि आपका एक कपड़ा होता है कीड़े का जिसको ओम बोलते अ लवर फिश ये कीड़े खाता रहता है ठीक है ताकि आपका दूर रहे सी विल वीदा राइट एंसर निक्स इंग इस निमने लिखित में से सही कतन चुने पाइप के माध्यम से प्राकर्तिक गैस का परीवन करना मुश्किल है प्राकर्तिक गैस का नुकसान यह है कि इसका उपयोग सीधे घरों में जलाने के लिए नहीं किया जा सकता प्राकर्तिक गैस को संपीडित प्राकर्तिक गैस की रूप में उच्छ दवाब में किया जा सकता है, प्राकर्तिक गयस का उपयोग, ठीक है, बिजली उत्पादन के लिए नहीं किया जा सकता है, तो चूस दा कर्रेक्ट स्टेटमेंट फ्रॉम्ट फ्रॉम्ट इस डिफिकल तो ट्रांस्पोर्ट गयस थ्रू पाइप, अज़िकल गयस अज़िए, दिफिकल अज़िकल बाइप, प्रॉम्ट इस अज़िए नहीं किया ज़िए, प्राकर्तिक गयस को ठीक है, हम गया करते है, बोलते हैं न, कंप्रेस्ट नेचुरल गयस, तो सी एंजी के रूप में यूज कर रहे है ठीक है और ये अंडर हाई प्रेशर और लो टेंप्रेचर पर कंप्रेस करी जाती है निमने लिखित कतनों के सामने साही या गलत लिखे ठीक है मतला आपको यह बताना है यह ट्रू है या फर यह फॉल्स है हवा में ऑक्सिजन एक समाप तोने वाला प्राकरतिक संसादन है सही है गलत है ट्रू डालू फॉल्स डालू आपको यह बताना है सही है गलत है हवा में जो ऑक्सिजन है वो खतम हो जाएगी ट्रू है फॉल्स है सही डालू गलत डालू फॉल्स गलत है ठीक है वे संसादन जो प्रकरती में असीमित मात्रा में मोजूद है समाप्त होने योग के प्राकरतिक संसादन कहलाते है ठीक है मतलब कह रहा है आपका कि ऐसे संसादन ऐसे रिसोर्स जो अनलिमिटेड क्वांटिटी में वो एक्जॉस्टिबल है वो शैकारी है वो खतम हो जाएंगे सही है गलत है सही है गलत है वेरी गुट अगें फॉल्स ठीक है वन जीव एक संपूर्ण संपूर्ण नहीं शैकारी वन जीव एक शैकारी प्राकरतिक संसादन है मतलब जो वाइल लाइफ है जो हाती गोड़ा पाल की जैका नहीं है लाल की है ठीक है वो सारे के सारे लोग चटक जाएंगे सही है गलत है सही है गलत है सब्सक्राइब करन होने लगे तो वही आपके भिविश्चर प्रेशर पर कोई भी डेट बोड़ी और या डेट रिमेंस आपका फॉसलाइज होने लगे और उसका कार्बनी करन होने लगे तो वही आपके भिविश्चर में क्या होता है सारे कोईले एक ही प्रकार के होते पीट होते इनीशल में सारे कोईला क्या ठाई टेंपरेचर हाई प्रेशर पर क्या बन जाता है अब क्या होता है इसमें प्रक्रिय कार्बन हो गया तो यही आपका Koilla लिनद बन जाता है ठीक है अगर High ट्वेचर परहाई प्रेशर परकारवन होता गया होता गया होता गया यह पीड़ में कार्वन की अमांट हो गए कितनी साठ से सत्तर तो यहीं कोईल आपका vituminus कहलाने लगता है a v3 आपका बन जाता है Bduminous में यहीईUR कोईले में अगर आपका 55-60 परसंट 25 सेल 60 परसंट हो तो इस सब Bduminus भी कहलाता है 1 बीच में हो रहता है मैं सब 1 c 123 वेट olması और अगर यहीं कार्बन की अमाउंट US lesser 19 प्रतीशत आ जाए तो यही कोईला आपका सबसे एक फाइन कोईल बन जाता है एंथरा साइट तो यह तो बिल्कुल सही बात कह दी है इसने मजा क्या किया उसमें सही तो बोला है true है CNG पेट्रॉल और डीजल की तुलना में कम प्रदूशन कारी है सही यह गलत है सर हर दिन पाच वजे होती है क्या हां जी CNG पेट्रॉल और डीजल की तुलना में कम प्रदूशन कारी होती है बिल्कुल सही बात है तो आगे बढ़ जाए तो इसका फॉल से इसका फॉल से इसका टू है इसका टू है इसका टू है चलो निमने लिकित में से किसका उश्मिय मान सबसे अधिक होता है क्यारोसीन, बायोगैस, एल्पीजी या पेट्रोल सबसे जादा उश्मिय मान कैलोरिफिक वेल्यू उश्मिय मान सबसे जादा उश्मिय मान आपका हाइड्रोजन का होता है कितना होता है किलोग्राम पर किलोजूल उल्टा लिख दिया किलोजूल पर किलोग्राम कि एक किलोग्राम अगर हाइड्रोजन जलाओगे तो डेड़ लाक किलोजूल एनर्जी निकलेगी ठीक है अब आपको यह बताने इन में से सबसे ज्यादा किसका है सर नोटिफिकेशन बहुत लेट में मिलता है राजी को और तुम पहले सी पांच वजे बैठ जाया करो तुम्हें पता है पांच वजे इकलास स्टार्ट हो नहीं है पांच वजे नहीं हो रही है तो पांच साथ पांच पांच तक तो होई जाएगी चलिए वेरी गुड़ वेरी गुड़ ठीक है तो सबसे ज्यादा किसका है इसमें से यह आपको बताना है पेट्रोल का है अच्छा मतलब तुम लोग एंसी आटी नहीं पढ़ रहो एंसी आटी पढ़ रहो साइंस की पेड़ागोजी की क्लास कब लेंगे आप इसी में चालू करवा दूंगा रुख जाओ पहले मेरे को थोड़ा सा बेस तो बनाने दो तब तो तुम पेड़ागोजी के कुश्चिन कर पाओगे देखो आपकी इंसी आटी में एक चप्टर है ठीक है कोल एंड पेट्रोलियम क्लास एड की इंसी आटी में ठीक है उसमें अलग-अलग फ्यूल का कैलरिफिक वेल्यू दी गई है कैलरुफिक वेल्यू को किलो जूल पर किलो ग्राम में माप आ जाता है पहली चीज़ तो यह याद रख लेना सबसे पहले आपका दी गई है गाय का गोबर ठीक है गाय के गोबर की कैलरुफिक वेल्यू होती है आपका नियर अबाउट कितनी थी छह हजार से आठ हजार ठीक है फिर दूसरी आपकी दी गई है ठीक है कोईले की कोईले की काई को दी गई है दूसरी किसकी थी काउडंग हो गया काउडंग के बाद थी लकडी की ठीक है लकडी की आपकी कैलरुफिक वेल्यू दी गई है that is 17,000 से 22,000 फिर दिया आपकी किस की? कोईले की सबसे जारा गाओं में क्या जलाया जाता है? गाय का उपला उसके बाद लकडिया लकडिया नहीं मिलती तब क्या जलाया जाता है? कोईले की दी गई है आपकी 25,000 से 33,000 उसके बाद आपका दिये गए पेट्रोल, केरोसीन, डीजल पेट्रोल, केरोसीन और डीजल इनकी कतनी है? 45,000 ठीक है तो पेट्रोल, केरोसीन, डीजल इन सब की कतनी है? 45,000 ठीक है देन आपका बायो गैस ठीक है, बायो गेस की आपकी अलग-अलग वेरियेट करती है, ठीक है अलग-अलग जगे की बायो गेस में कंसेंट्रेशन अमाउंट अलग-अलग होता है 35,000 से 40,000 ठीक है, फिर दिये है आपकी CNG LPG ठीक है, तो CNG LPG की आपकी बताई गई है, 55,000 ठीक है, और लास्ली आपकी हाइड्रोजन की डेड़ लाक ठीक है, अब यह से साब से बतादो क्या सही है अच्छा एक और है, CNG LPG और प्योर मीथेन प्योर मीथेन मतलब किसी के साथ नहीं हो ना तो बायो गेस की फोर्म में हो केवल बायो गेस में आपका मीथेन, कारबन डा, अक्साइड, नाइट्रोजन अपका मिक्स्चर होता है, प्योर मीथेन की आपकी 55,000 होती है चलो, तो यह से साब से क्या हो जाएगा चली, तो answer to this question will be C will be the right answer next thing is हवा में जलाने पर, ठीक है अगर आप जला रहे हो किसी भी चीज़ को, तो आपको as a supporter क्या यूज करना पड़ेगा, oxygen without oxygen, burning होई नहीं सकती, हवा में जलाने पर magnesium ribbon उत्पन्न करता है magnesium oxide, पानी और प्रकाश magnesium oxide और गर्मी magnesium oxide, गर्मी और प्रकाश magnesium oxide, पानी और गर्मी तो अगर आप जला रहे हो चीज़ों को, that means आप क्या produce कर रहे हो, ठीक है flame reaction cause कर रहे हो, ठीक है और साथी साथ में ये magnesium oxide बन जाएगा साथी साथ में आपकी क्या निकलेगी heat निकलेगी और light निकलेगी c will be the right answer next thing is वह पदार जो जुआला से नहीं जलता है ठीक है तो the substance that does not burn with flame is LPG, camphor, dry grass, charcoal coal चलो तो एंसर टू दिस कोश्चिन विल भी चार कोल विदाउट फ्लेम आपका बर्निंग होती है ठीक है इसमें कोई फ्लेम नहीं प्रोडूस होती है डी विल वीदा राइट एंसर कपूर वेपर से उड़ जाता है हरे मेरी लाली मा सेरवाली ये तेरा से राग्या यहाँ पर जल रहा था वो का जल लाता वो आग लगती हुए का हाथ पर आग लग रही थी चलो अगर किसी व्यक्ति के कपड़ों में आग लग जाए तो आग बुजाने का सबसे अच्छा तरीका क्या होगा कपड़ों पर पानी फेक दो अगनी शमक यंत्र का उपयोग करो व्यक्ति को उपर उगनी कंबल से डखे व्यक्ति को पॉलिथीन शीट से डखे डेफिनिशन बताइए ना सर शोबा कुमारी किस की किस चीज की डेफिनेशन चाहिए तुम्हें चलिए एंसर टू दिस कोश्चन विल भी बहुत सारे लोग बोल रहे हैं बी या फर सी कर लो ठीक है देखो बी इस ऑल्सों गुड थिंग आप अगनी शमक यंत्र यूज कर सकते हो बट्ट थिंग इस होना भी तो चाहिए है है ना होना भी तो चाहिए हमारे घर में थोड़ी अगनी समगी अंत्र है घर में आग लग गई ठीक है चाचा जल लए अगनी समगी अंत्र ला रहे उसके बाद बुझाएंगे तो उससे बढ़िया क्या करो सी विल वीदा राइट एंसर ठीक है तो आप क्या करो उस परसन के ऊपर क्या डाल सकते हो ब्लैंकेट डाल सकते हो जिससे आग बुझ जाए नेक्स इंग इस निमने लिखित मैंसे किस पदार्थ का जोलन तापमान सबसे अधिक होना आप एक्षित है मिटी का तेल का पेट् 75 तो कुश्चिन क्या है कुश्चिन कह रहा है अगर आप चार कोल को जलाओगे बर्न करोगे तो फ्लेम से नहीं दिखेंगी इसकी क्या डेफिनेशन बताओ BPSC में मोर दन वन होता है सर हां जी BPSC में मोर दन वन होता है 77 का very good answer to this question will be C will be the right answer देखें वो आपसे पूछ रहा है highest हो क्या ignition temperature देखो ideal fuel क्या होते है आदर्श इंदन क्या होते है एक तो इनको क्या होना चाहिए है हाई calorific value होनी चाहिए और इनका low ignition temperature होना चाहिए लोगनीशन temperature मतलब थोड़ी सी भी आग दू आग पकड़ ले अब तुम क्या रहा हो कि high ignition temperature petrol का होता है बिटा पेट्रोल को तो अलगी सी भी दूर से चिंगारी दिखा दो बढ़क जाती है कोईले मैं तुम लेके ऐसे वह माचस की दिया सलाई लिए बैठे रहता है जल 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 जा तिरे बाप की कसम में जल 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 जा वो नहीं होता फिर एक कागज ले तो अभी सड़ी आ रही होगी घर में सिगडी नहीं से लगा रहे हो ठीक है जल जल ज जल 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 जा बहुत देर में जलता है उसके बाद तुम कहा करता है ऊपर थोड़ा सा कैरोसीन डाल देता हो फिर पगड़ा तो तुरंत आग लग जाती है तो सबसे ज्यादा किसकी हो गई कोईले की होती बीपीएस्टी में रॉंग ड्रोल नंबर फील कर दिया मेरा रिजल्ट आएगा नहीं नेक्स इंग इस निमने लिखित मैंसे जल लंचील पदार्तों के बारे में सही कथन चुने ठीक है जल लंचील पेपर 2 साइंस की गलासस कब से स्टार्ट की है आपने मुझे टाइम हो गया शुरू आत मैं मैं वह कर वा रहा था जो प्रीवेस बेपर है बडाइस यह यह पेपर के साथ दिक्कत तो उसके लिए concept बना रहा हूं तो अभी बेसिकली तुम्हें पहले 6 7 8 9 10 के question करा रहा हूं जिससे concept आ जा जा है उसके बाद स्टार्ट करूंगा प्रीविएस ये चलो तो जोलंशील पदार जोलंशील मतलब इनफ्लेमेबल मतलब तुरंट आग पकड़ ले तुम लोगों के ऊपर पेट्रोल डाल ऐसे च्ट्रक दे यह तुरंट ऐसे ठीक है तो तुरंट आग पकड़ लेगा पेट्रोल तो उसकी क्या प्रोपर्टी होगी कम जलन्त आप मानोंगा आसानी से आग नहीं पकड़ सकता उच्च जलन्त आप मानोंगा आसानी से आग पकड़ सकता है कम जलन्त आप मानोंगा आसानी से आग पकड़ सकता है उच्च जलन्त आप मानोंगा आसानी से आग नहीं पकड़ सकता तो वेरी गोड एंसर टू दिस कोस्चिन विल भी सी विल वीदा राइट टेंपरेचर ल एक काम करना तो मैं अगर जिन्दिगी की मज़े लेने हो जिन्दिगी की मज़े पेट्रोल पंप पे जाना ठीक है पेट्रोल पंप पे जाना पेट्रोल बरवाना और उसकी टाइम मुझ में डालना एक बीड़ी लाइटर चलाना जो मज़ा आने वाला जिन्दिगी का ऐसा कसम से बहुत मज़ा आजाएगा ठीक है यह वार करके देखो प्रैक्टिकल तब तुम्हें समझ में आएगा लो इगनीशन टेंपरेचर क्या होता है इस पेट्रोल पंप पे जाओ गाड़ी में पेट्रोल डलवाओ ठीक है उसी टाइम पे बीड़ी सुलखा के देखो जिंद भी हुआ यहां पे इन्फ्लेमेबल पेट्रोल पंप लिखा रहे ता बड़े बड़े अक्षरों में हाईली इन्फ्लेमेबल तीक है बहुत जल्दी आग पकड़ेगी तुम लगा रहो हाई टेंपरेचर होना चीए का दस घंटा लगता है का पेट्रोल को आग पकड़ने म करके देखो अच्छा यह नहीं कर सकते हो तो दूसरा काम करो मुह में पेट्रोल डालो ठीक है मुह में पेट्रोल डालो ठीक है और ऐसे एक बोल पकड़ना क्या बोलते हैं फायर स्टिक और ऐसे करना कि ऐसे करके देखना ठीक है देखना क्या भूमादार आग निकलेगी बड़ चांसे सी है कि वह आग ऐसे पकड़ती को मुह में भी जा सकती है बहुत मजाएगा भी लगा रहे हो गदो जलो इंदन का उश्मिय मान एक एकाई में व्यक्त किया जाता है जिसे कहा जाता है किलो जूल प्रती लीटर किलो ग्राम प्रती मिली लीटर किलो जूल प्रती ग्राम किलो जूल प्रती किलो ग्राम जफर मुल्ला बेटा यही चल रही है concept यह सारे concept based question है जो तुमारे lines लिखे हुए है न NCRT में theory उन्हीं को मैंने question में डाल दिया चलिए तो answer to this question will be by calorific value किसमें मापी जाती है किलो जूल पर किलो ग्राम में ठीक है तो डी विल वी दा राइट इसा next thing is शाम चूले पर आलू की सब्जी बना रहा था उसे आश्चर हुआ जब उसने देखा कि तांबे का बरतन बार से काला हो रहा था इसका कारण हो सकता है इंदन का उचित देन आलू की सब्जी का ठीक से ना पकना इंदन का अनुचित देन तांबे के बरतन का जलना सर्क्रेक्शन नहीं होगा नहीं होगा बेटा निशारोय उन्होंने साब साब पहले बोल दिया था कि अपनी गल्टी के जिम्मिदार आप खुदी होगे चलिए एंसर तू दिस कोस्टिन विल भी देट इस सी इंप्रॉपर कंबश्चन ओफ फ्यूल देखें सी विल वीदा राइट अंसर देखो पहली चीज़ समझो दो तड़े के आपके क्या होते हैं हाइड्रो कार्बन होते हैं सैचूरेटेर अंसैचूरेटेर संतरप्त आसंतरप्त तो वो सारे के सारे होते हैं जिन में आपका सिंगल बॉन्ड होते हैं ऐसे सी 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 यह संतरप्त है आ संतरप्त आपके होते है double bond वाले या फिर triple bond वाले है ना अब देखो जब कभी आप लोगोंने जब कभी आप लोगोंने घर में LPG जलाई होगी घर में अपना क्या LPG जलाई है ठीक है यह saturated hydrocarbon है ना मीथे नी तो है CH4 CH4 single bonded compound LPG जलाई है ना तो आपने देखा होगा यह LPG blue flame के साथ जलती है देखाएगी नहीं देखा है सभी ने देखा है नीली नीली बरनर से नीली नीली लोग आती है LPG blue flame के साथ जलती है देखा है हाँ या ना नहीं देखा है तो अभी गैस में जाओ जला के देखो नीली नीली लोग निकलेगी ठीक है बट अगर आपके गैस के जो बरनर एघ गैस के बरनर ब्लॉक हो अगर गैस का बरनर ब्लॉक हो तो ब्लॉक एज के टाइम पे यह complete combustion है यह पूर्ण जोलन है यह पूर्ण जोलन है ठीक है blockage पर आपका क्या होता है incomplete combustion होता है कि अपूर्ण जोलन होता है अपूर्ण दहन होता है ठीक है और यी वजए से वही LPG आपके बरतन पर कालीख लगाने लगती है Courtney तुम नीली फलेम के अंदर अपना बरतन डाल देना दस गंटे तक पड़े रहने दाना काला नहीं पड़ता थी कशेएं बर्ट अगर ब्लोके जो तो वह अपका क्या करने लगता है वो काली क्ला काला करने लगता पूरा बरतन को ठीक है और वो यलो रंग की फ्लेम होती है तो अभी क्या चला है इंकंप्लीट कंबशन चला है अब पूर्ण द्वलन चला अंसेचुरेटेड हाइड्रो कार्बन बहुत सारे होते ब्यूटीन हुआ पैंटीन हुआ ठीक है पैंटीन फ्लेम के साथ जलेंगे मस्त बट अगर आप इन्हें एर की प्रेजेंस पर जला होगे तो यह यलो फ्लेम के साथ जलेंगे तो यह लो फ्लेम के साथ यह इंकंप्लीट कंबशन चो करते है प्योर ऑक्सिजन के साथ यह कंप्लीट कंबशन चो करते ग्षां क्लियर एं तो ये था गंसेप्ट बैर मसे कुस्च्छिन आते हैं यह वाले ग्षाचुरेटे कैसी लोग देगा लिए अन्सप्रेट कैसी लोग देगा खैनो प्रची लोग ओर रहे है तो अभylific complete combustion चल रहा है अब पूर्न द्रहन चल रहा है clear है चलो तुम मिलते कल till then have a nice day bye bye good day take care thank you